Hello everyone, my name is Aditi Chaudhary. Welcome to my channel. अक्सर हमें अपनी डेली लाइफ में ऐसे सेंटेंसेस बोलने की ज़रूरत पड़ती है जैसे वो हमेशा हटकर सोचता है, हटकर सोचने की कोशिश करो, मैं हटकर सोच रहा हूँ, क्या उसने हटकर सोचा? ऐसे हिंदी के सेंटेंसेस जिनमें हम हटकर सोचने के बारे में बात करते हैं, इनको english में बोलने के लिए हम थिंक आउटसाइड the box इस फ्रेज का यूज़ करते हैं, जिसका मतलब होता है to think in an original और क्रिएटिव वे, हटकर सोचना, लोगों से अलग सोचना, क्रिएटिव सोचना। इसको लेकर सेंटेंसेस बनाने का रूल देखते हैं। इसके रूल में सबसे पहले सब्जेक्ट आता है, सब्जेक्ट के बाद सब्जेक्ट और टेंस के अकॉर्डिंग हेल्पिंग वर्ब आती है, इसके बाद थिंक आउटसाइड the box आता है और लास्ट में अदर वर्ड्स आते हैं अगर बचते हैं तो। यहाँ पर ये जो थिंक है ये as a main verb use होता है, जो कि सब्जेक्ट और टेंस के अकॉर्डिंग चेंज भी हो सकता है, जैसे कि थिंक्स, थॉट, थिंकिंग। चलिए आप कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं जिससे आपको इसका मतलब पूरी तरह से समझ में आ जाए। वो हमेशा हटकर सोचता है या फिर वो हमेशा बाकियों से अलग सोचता है। He always thinks outside the box. He always thinks outside the box. हटकर सोचने की कोशिश करो। Try to think outside the box. Try to think outside the box. मैं हटकर सोच रहा हूँ। I am thinking outside the box. I am thinking outside the box. कभी तो हटकर सोचा करो। Do ever think outside the box. Do ever think outside the box. Do ever का मतलब होता है कभी तो। अब वो हटकर सोचेगी। Now she will think outside the box. Now she will think outside the box. उसने इस परेशानी को सुलझाने के लिए हटकर सोचा। He thought outside the box to solve this problem. He thought outside the box to solve this problem. क्या उसने हटकर सोचा? Did he think outside the box? Did he think outside the box? क्या वो हटकर सोचती है? Does she think outside the box? Does she think outside the box? तुम हटकर क्यों नहीं सोचते? Why don't you think outside the box? Why don't you think outside the box? अब एक सेंटेंस आपके लिए, तुम्हें हटकर सोचना चाहिए। इसको हम english में कैसे बोलेंगे या आप मुझे कमेंट्स में बताइए। आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपने इससे कुछ सीखा है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए and make sure you press the bell icon right next to the subscribe button so that you get notified whenever I post new videos. अब हम मिलेंगे नए वीडियो में एक नए लेसन के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।